Hello friends, कैसे हैं आप काफी time के बाद मिल रहे हैं, कितने घंटे हो गए हैं So, आज मैं क्या बना रही हूँ, So, मैं बना रही हूँ करेले के भाजे भाजे यानि के जो dry होता है वो चीज, So, करेले और आलू मिलाके ये रोटी के साइड में दालचावल के साइड में या ऐसे ही खाने में बहुत अच्छे लगते हैं देखी कیसे बनते So, ये देखिए मैंने करेले लिये थे करीब 1 kg करेले मैंने उनको छीन दिये थे अगर आपको दिखाएओं स्किन उनकी ये देखिए मैंने हलका हलका उनको छीन लिया था और फिर अंदर पे क्योंकि थोड़े मोटे बीज थे मैंने बीज निकालके उनको काटा है, हल्दी नमक लगाके आदे घंटे छोड़ दिया, हल्दी नमक इसलिए ताकि इनका कड़वापन जो है निकल जाए, तो अगर आपके बीज कच् कर रही हूं अपनी, तो मैंने दो बड़े चमच तिल का तेल लिया है, आप सर्सो का तेल भी यूज कर सकते हूं, मेरे अभी सर्सो का तेल जो है खतम है और मुझे ताई नहीं मिल रहा लाने के लिए, इधर मैं ये पानी बड़े अच्छे से ड्रेन करते हैं, ये सारे तो ये अब आलूओं को धक्कन नहीं लगाना है, खुड़ने में इधर हलका हलका हिलाते हुए, हमें कुप करना है, जब तर ये पोरे पक नहीं जाए, तो आलू है, तो हलका हलका शिटेगा, पर जो प्रॉब्लम्स जैसे हम करेले डालेंगे, वो तयार हो जाएंगे, अब आलू होते हैं, ये जो हमारे करेले हैं, मैं इनको पानी में अच्छे से रगड के धोलूगी और छान दूगी, ताथी जो हल्दी नमक था इन पे लगा और जो करवापन था, वो निकल रहा है, तो आलू जो है हमारे 90% कुख हो चुगे है, हमें कट करके दिखाओ, ये करेले कोड़ा, वह सकती है, हल्दी को कुख कर लेते हैं, और अब मैं ये करेले डाल दूगी और अब इसे बढ़िया से मिक्स कर देंगे, और धीमी आंच पे इनको कुख होने देंगे, जब सक करेले भी कुख नहीं हो जाये, और दोनों क्रिस्पी ना बन जाए, तो थोड पर आप यह दीनी आंच पर रखके अपना बाकी दूसरा काम कर सकते हो और इसे हम स्टोर भी कर सकते हैं दो तीन चार दिन के लिए अगर अच्छे से क्रिस्क बनाए तो यह खराब नहीं होते तीन चार दिन कई बार जादा भी तो विंटर में तो जादा तीक जाद है पर हम को यह इतना अच्छा लगता ना कि हम एक ही दिन में इसे पूरा खतम कर लेते हैं तो यह देखे किते बढ़िया से मेरे यह फ्राई हो गए हैं ब्राउन हो गए हैं अब हम इनमें डालेंगे नमक स्वाध अनुसार बहुत जादा मसाले नहीं पढ़ते हैं थोड़ा था नम करेंगे पर मैं आज नहीं डाल रही हूं और यह मैं डाल रही हूं इसमें अमचूर अमचूर से क्या है स्वाध आ जाता है और मेरा बेटा ने वह भी खा लेगा वरना करवाहट जो है ना करे लेकी फिर वह मना कर देगा कि मुझे नहीं खाना और यह मामूली सी लाल मिट् देखिए कितने बढ़िया लग रहे हैं आपको अगर जादा क्रिस्पी परसन है तो आप जादा क्रिस्पी रखें मैं जादा क्रिस्पी नहीं रपती प्योंकि मुझे वो बाइट चाहिए होता है करेले में यह देखिए अब मैं कर रही हूं गैस पन और यह हो गए है हमारे रेडी रोटी के साथ खाईए दाजचावल के साथ खाईए पापण के साथ जाए खाक्रे के साथ ऐसे साइट मुझे बहुत पसंद है और यह दो तीन दिन तक खराब नहीं होता है अगर इसे बहुत अच्छे से आपने कुक किया है तो तो आई होब यू इंच्वाइट तोड़े इस वीडियो थैंक यू सो मच पो वचिंग बबाई गरम कडाए में थोई दे रहने दीजिए ताकि वो उसी में हलका हलका सा क्रस्प होता रहे बाई